नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, आइए आज हम सभी जानते हैं पैरों के तलुओं में अगर आपको जलन रहती है तो कैसे दूर कर सकते हैं। तलुओं की जलन रोकने के घरेलू उपाय हम आज आपको बताएंगे। गर्मियों के दिनों में तलुओं में जलन बढ़ जाती है। इसे चिकित्सा शास्त्र के अनुसार हम न्यूरोपैथी या पैरेस्थीसिया भी कहते हैं। आप इसे आराम से कुछ एक घरेलू उपचार की सहायता से ठीक कर सकते हैं। वैसे तो यह कभी-कभार ही होता है, पर अगर यह हर वक्त रहे तो आपको एक्सपर्ट की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए। तलवों में जलन तब होती है जब पैरों में खून का प्रवाह धीमा हो जाता है, और यह तब होता है जब उम्र के साथ-साथ पैरों की नसें क्षतिग्रस्त या फिर कमज़ोर हो जाती हैं। वे लोग जो बूढ़े हो चुके हैं या फिर जिन्हें मधुमेह या फिर लंबे समय तक खड़े रहकर काम करने वालों को यह अधिकतर हो जाया करता है। अगर आपके भी तलुओं में जलन रहती है तो आप हम जो बता रहे हैं इन घरेलू उपचारों को आजमा सकते हैं। आइए जानते हैं कि इसके लिए आपको औषधि क्या चाहिए होगी। सबसे पहले अदरक का प्रयोग हम आपको बता रहे हैं। अदरक के रस में थोड़ा सा जैतून का तेल या नारियल तेल मिक्स करके गर्म कर लें और इससे अपने एड़ियों तथा तलवों पर 10 मिनट के लिए मालिश करें। आप चाहें तो शरीर में खून के दौरे को बढ़ाने के लिए रोज एक छोटा अदरक का टुकड़ा चबाएं। इसके बाद vitamin B three. Vitamin B three खाने से तलवों के जलन से राहत मिलती है। इसके लिए आप दूध, मटर और बीन्स का सेवन कर सकते हैं। पैरों की मसाज करें। पैरों की मसाज करने से पैरों में खून का प्रवाह तेज बनता है, जिससे पैर ना ही जलते हैं और ना ही उनमें दर्द होता है। सही प्रकार के जूते पहने। आपको कभी भी बहुत टाइट जूते नहीं पहनने चाहिए, नहीं तो वह पैरों के खून के प्रवाह को धीमा कर देता है। नंगे पांव चलें। हरी घास पर नंगे पांव चलने पर पैरों का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है। लौकी लौकी को घिस लें या फिर उसके गूदे को निकालकर पैरों के तलुओं में लगाने से पैरों की गर्मी और जलन दूर होती है। सरसों से, जी हाँ, हाथ पैरों या पैरों के तलुओं में जलन होने पर सरसों का तेल लगाने से लाभ होता है। दो ग्लास गर्म पानी में एक चम्मच सरसों का तेल मिलाकर रोजाना दोनों पैर इस पानी के अंदर रखें। पंद्रह मिनट के बाद पैरों को किसी खुरदरी चीज़ से रगड़कर ठंडे पानी से धोने से पैर साफ रहते हैं और पैरों की गर्मी दूर होती है।
इसके अलावा आप मेहंदी का प्रयोग कर सकते हैं। मेहंदी और सिरके या नींबू के रस को मिलाकर एक पेस्ट तैयार करें। पेस्ट को लगाने से जलन से छुटकारा मिलता है। इसके अलावा धनिया का प्रयोग, सूखे धनिए और मिश्री को बराबर मात्रा में लेकर पीस लें, फिर इसको दो चम्मच की मात्रा में रोजाना चार बार ठंडे पानी से लेने से हाथ और पैरों की जलन दूर हो जाती है। इसके साथ साथ एक अन्य प्रयोग हम आपको बता रहे हैं, वो है मक्खन का प्रयोग। मक्खन और मिश्री को बराबर मात्रा में मिलाकर लगाने से हाथ और पैरों की जलन दूर हो जाती है। आपको बस ध्यान रखना चाहिए कि अच्छे से मसाज करें पैरों की, क्योंकि पैरों में जलन होती है तो फिर हमारे चलने फिरने में भी तकलीफ़ होती है। इसके साथ साथ कई प्रॉब्लम्स हमारे शरीर में होने लग जाती है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।